Kanhaji Maths classes में आप सभी का स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे Dynamics. Dynamics की पिछली वीडियो में हमने Chapter-4 की exercise 4.1 के 3 क्वेश्चंस कंप्लीट कर लिए थे। आज हम आगे के क्वेश्चंस करते हैं। आइए शुरू करते हैं। Exercise 4.1 question number 4। देखिए क्वेश्चन नंबर 4 क्या है हमारे पास। A particle is performing simple harmonic motion. कोई पार्टिकल है जो सिंपल हार्मोनिक मोशन के अंडर मूव कर रहा है in the line joining two points A B, जहाँ पे वो एक लाइन के अंडर मूव करेगा और वो लाइन दो पॉइंट्स के बीच में है, ए और बी के बीच में, जो स्मूथ प्लेन के ऊपर वो पॉइंट प्लेस किए गए हैं। And is connected with these points by inelastic strings of length A and A dash. और जो वो पॉइंट है ए और बी, वो दो इलास्टिक रस्सियों के साथ जोड़े गए हैं जिनकी लेंथ क्या गिवन है, ए एंड ए डैश। अगर उनकी मॉडली, मॉडली मतलब model, constant of modulus, A के रिस्पेक्ट में लैम्डा है और ए डैश के रिस्पेक्ट में लैम्डा डैश है, तो ये हमने टाइम पीरियड फाइंड आउट करना है। ठीक है, ये हमें चीज़ गिवन मतलब निकालनी है। देखिए exercise 4.1 क्वेश्चन नंबर 4, दो पॉइंट्स गिवन है हमारे पास में, ए और बी ले लेते हैं, दो पॉइंट्स गिवन है, कोई भी पॉइंट ओ ले लेते हैं यहाँ पे, और इसकी हमारे पास लेंथ ए है और इसकी क्या है, ए डैश है। लेट कर लेते हैं O be the point of equilibrium. Equilibrium का कोई पॉइंट होगा हमारे पास में ओ, यानी कि ओ पॉइंट के ऊपर जो टेंशन हमारे पास में ए डैश स्ट्रिंग में है और ए स्ट्रिंग में है, उन दोनों में जो भी टेंशन हमारी होगी वो दोनों के दोनों क्या है, सेम है, इक्वल है और एक दूसरे को कैंसिल आउट कर रही है। ठीक है, तो यहाँ पे हमारे पास में ओ पॉइंट ऑफ इक्विलिब्रियम हो गया in the line A B. अगर मैं लेट कर लूँ E and E dash are extension in the string, देखिए ई ले रही हूँ मैं ओ ए स्ट्रिंग के अंदर एंड ई डैश ले रही हूँ मैं ओ बी स्ट्रिंग के अंदर। ठीक है, अब इक्वेशन हमारे पास में पॉइंट ऑफ इक्विलिब्रियम हो गया, तो यानी कि जो टेंशन हमारे पास ओ ए के अलोंग है उतनी ही टेंशन हमारे पास में ओ बी के अलोंग भी होगी। यानी मैं कह सकती हूँ क्या, टेंशन किस दोनों की इक्वल जाएगी। देखिए ओ ए जो हमारे पास में है स्ट्रिंग, उसकी टेंशन निकालते हैं सबसे पहले, किसके इक्वल होगी, लैम्डा, एक्सटेंशन कितनी है ई, और बाद में नेचुरल लेंथ कितनी है ए, और ये किसके इक्वल है, लैम्डा ई डैश बाय में ए डैश। ये हमारे पास में क्या आ जाएंगे, इक्वल हो जाएंगे। This implies lambda E by A किसके इक्वल है, लैम्डा ई डैश बाय में ए डैश। ये हो जाएगा हमारे पास, सॉरी लैम्डा डैश, क्योंकि लैम्डा डैश गिवन है ना मॉडुलस, तो यहाँ पे लैम्डा डैश हो जाएगा। नाउ अब वो, वो यहाँ पे हमने क्या लेके चलना है, मोशन लेके चलना है। देखिए जब पार्टिकल को हम क्या करेंगे, बी पॉइंट की तरफ खींचना शुरू करेंगे, पार्टिकल को बी पॉइंट की तरफ खींच रहे हैं तो किसकी, किसी भी टाइम टी पर उसकी पोजीशन पी हो जाएगी। लेट कर लेंगे, let P be the position of the particle Of mass M, M mass का पार्टिकल हम लेट कर लेते हैं कि वो उसका एम मास है। Let at any time T, किसी भी टाइम टी पर उसकी पोजीशन हो जाएगी। एंड लेट कर लीजिएगा ओ पी की वैल्यू कितनी है, एक्स है, ठीक है। ओ पी क्या हो जाएगा हमारे पास में, ये वैल्यू क्या हो जाएगी, एक्स हो जाएगी ओ पी के बीच की। देखिए अब ध्यान से, जब पार्टिकल को मैं इस तरफ खींच रही हूँ, टेंशन कहाँ जाएगी, इस तरफ जाएगी, उसको मैं क्या नाम दे दूंगी, T one tension. Let T one be the tension along the string O A in the sense of O A. देखिए ओ ए में हमारे पास में टेंशन टी वन हो जाएगी और किसकी डायरेक्शन कैसे जाएगी, ओ से लेके ए पे जाएगी। अब टेंशन टी वन किसके इक्वल होती है, जो यहाँ पे हमारे पास में टेंशन टी वन है वो किसके इक्वल हो जाएगी। देखिए यहाँ पे लैम्डा मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी है, जो ओ ए स्ट्रिंग है इसका lambda modulus of elasticity. Extension कितनी है, एक्सटेंशन देखिए इसके अंदर ई है, ई एक्सटेंशन है ना, और साथ में क्या हो जाएगी, एक्स भी हो जाएगी, क्योंकि ये जो स्ट्रिंग है ये खींची गई है। जब इस स्ट्रिंग को खींचेंगे तो वो एक्स हमारे पास डिस्टेंस और बढ़ जाएगी, एक्स लेंथ और बढ़ जाएगी। तो यहाँ पे हमारे पास एक्सटेंशन क्या हो जाएगी, ई प्लस एक्स बाई में नेचुरल लेंथ ई, ठीक है। ये टेंशन हो जाएगी along P A, P A कह दो या ओ ए कह दो कि पी से ए की तरफ जाएगा। देखिए अब पार्टिकल को अगर मैं छोड़ूंगी, पार्टिकल मैंने क्या किया है, पकड़ के छोड़ दिया। जब मैंने पार्टिकल छोड़ा है तो पार्टिकल किस तरफ मूव करेगा, इस तरफ जाएगा, तो टेंशन क्या जाएगी, T two. T two tension हमारे पास में किसके अलोंग हो जाएगी, ओ बी स्ट्रिंग के अंदर। तो लेट कर लेते हैं क्या कि let T two be the tension along, देखिए कहाँ से जा रहा है वो टेंशन, किसके अलोंग जा रही है, P B, P B in the string O B. तो टी टू की वैल्यू क्या हो जाएगी, देखिए लैम्डा डैश। अब एक्सटेंशन क्या थी, ई डैश। देखिए यहाँ पे जो हमारे पास में मेजरमेंट होगी वो पी बी की मेजरमेंट होगी, देखिए ठीक है ना। जो हमारे पास नेचुरल लेंथ ए डैश है उसको थोड़ा सा खींचा गया है, तो ई डैश जो एक्सटेंशन थी उसमें से एक्स तो वो कौन सी लेगी, ओ ए हमारे पास स्ट्रिंग लेगी, ओ ए के अंदर काउंट हो गया। जब एक्स टेंश-, टी वन टेंशन हमारे पास काम कर रही थी तो वो पी ए पे काम करेगी। जो टी टू टेंशन है वो किस पे काम करेगी, पी बी पे काम करेगी। तो पी बी के अंदर एक्सटेंशन कितनी हो जाएगी, जो ई डैश है उसमें से मैं क्या कर दूंगी, एक्स माइनस कर दूंगी। तो ये क्या हो जाएगी मेरे पास में, E dash minus X by में नेचुरल लेंथ ए डैश, ठीक है। अब मैंने आपको पहले बताया था कि जितना कम डिस्टेंस होता है उतनी ही फोर्स की इंटेंसिटी ज़्यादा होती है। देखिए यहाँ पे टी टू हमारे पास क्या हो जाएगी, बड़ी हो जाएगी टी वन के कंपैरेटिवली, क्योंकि टी यहाँ पे पी बी डिस्टेंस क्या है, छोटा है पी ए के अकॉर्डिंग। तो यहाँ से हमारे पास में टी टू टेंशन की इंटेंसिटी ज़्यादा होगी with respect to T one. तो अगर मैं इक्वेशन ऑफ मोशन लेके चलूँ, इक्वेशन ऑफ मोशन क्या होगा? देखिए मास इंटू में एसेलरेशन किसके इक्वल होता है? फोर्स, और फोर्स की इंटेंसिटी सब ज़्यादा किसकी है? टी टू माइनस में टी वन। मैंने बताया था ना डिस्टेंस जितनी जिसकी कम होगी उतनी ही क्या होगी, फोर्स की इंटेंसिटी हमारे पास में ज़्यादा होगी। तो यहाँ पे पुट कर देते हैं M D square x by में D T square is equal to T two की वैल्यू पुट कर दो जो हमारे पास में है, क्या है? Lambda dash E dash minus x by में ई डैश और माइनस में lambda E plus x by में ई, ये हो जाएगी। इसको खोल देंगे, देखिए इसको खोलिए, खोलने के बाद हमारे पास क्या आएगा? Lambda dash E dash by में A dash minus lambda dash x by में A dash minus lambda E by में ए, और यहाँ से क्या हो जाएगी? माइनस लैम्डा एक्स बाय में ए, ये बन जाएगा। देखिए ध्यान से, ये लैम्डा ई बाय ए और lambda dash E dash by में ए डैश, ये दोनों के दोनों क्या हैं? इक्वल हैं, तो कैंसिल आउट हो जाएँगे आपस में। तो क्या बचेगा? Minus lambda dash x by A minus lambda x by A. तो यहाँ से एक्स कॉमन निकाल देते हैं, तो मैं कह सकती हूँ ये किसके इक्वल होगा? लैम्डा, सॉरी यहाँ पे ए डैश आएगा, lambda dash by A dash plus lambda by A into में एक्स, ये आ जाएगा हमारे पास में। और एम ये किसके इक्वल है? M D square x by में डी टी स्केयर के इक्वल। तो यहाँ से अगर मैं एसेलरेशन की वैल्यू निकाल लूँ तो क्या हो जाएगी? वन बाय में M lambda by A plus lambda dash by A dash into में एक्स। और सिंपल हार्मोनिक मोशन की जो हमारे पास में इक्वेशन होती है वो क्या होती है कि जो एसेलरेशन होता है वो किसके इक्वल होता है? माइनस म्यू एक्स के इक्वल होता है। इसका मतलब म्यू की वैल्यू क्या हो जाएगी? One by M lambda by A lambda dash by में ए डैश आ जाएगी। ठीक है, सिंपल हार्मोनिक मोशन के अंडर हमने दिखा दिया मूव कर रहा है। अब हमें क्या निकालना है? Time of oscillation. Time period क्या होता है? जो टाइम पीरियड होता है वो क्या होता है? टू पाई बाई में रूट म्यू। ठीक है, तो T is equal to two pi. Mu की वैल्यू क्या आई थी हमारे पास में? देखिए म्यू की वैल्यू हमारे पास में ये आई थी, तो यहाँ से अगर मैं रूट म्यू की वैल्यू निकालूं तो क्या बनेगा? वन बाई में root M square root of lambda by A plus lambda dash by में ए डैश, ये हो जाएगी। ये वैल्यू पुट कर देते हैं यहाँ पे, तो क्या बनेगी हमारे पास यहाँ से सॉल्व होके, अगर मैं इसको सॉल्व करती हूँ अपॉन में वन बाई में M lambda by A plus lambda dash by A dash क्या स्क्वायर रूट वैल्यू, यहाँ से मैं टी को लिख सकती हूँ टू पाई एम, एम ऊपर चला जाएगा क्योंकि अपॉन में है, lambda by A plus lambda dash by A dash का टोटली स्क्वायर रूट। ये हमारा क्या हो जाएगा? टाइम पीरियड हो जाएगा। देख लीजिए थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है, दोबारा देख लीजिएगा। कोई पार्टिकल है ओ पॉइंट पे रखा हुआ है और दो स्ट्रिंग से बाँध दिया, फिक्स जो पॉइंट्स हैं ए बी उनके बीच में दो string O A and O B रखी और ओ पे एम मास का कोई पार्टिकल पुट कर दिया। ठीक है, अब ओ पॉइंट ऑफ इक्विलिब्रियम लेके चल रहे हैं कि शुरू में उनके उसके ऊपर कोई भी रिएक्शन नहीं है, वो रेस्ट पे है। रेस्ट पे कब होएगा? जब जितना फोर्स हमारे पास में ओ ए के अलोंग लग रहा है उतना ही ओ बी के अलोंग लगे।
और टेंशन ही होगी स्ट्रिंग है तो, तो टेंशन ले ले और लेट कर लेते हैं ई और ई डैश एक्सटेंशन है किसमें, इसके अंदर तो ई है और इसके अंदर ई डैश है, तो टेंशन से हमारे पास दोनों टेंशन इक्वल है, तो लैम्डा ई बाई ए किसके इक्वल हो जाएगा, lambda dash E dash by में ए डैश, दोनों इक्वल हो जाएँगी। अब मैंने क्या किया है, जो पार्टिकल है उसको ओ पॉइंट से ए बी की तरफ खींचा है, ठीक है। जब मैं ओ पॉइंट से पी की तरफ खींचूँगी तो देखिए यहाँ से खींचा मेरे पास क्या जाएगा, मैं इस साइड फोर्स लगा रही हूँ तो टेंशन मेरे पास में इस साइड जाएगी, तो टी वन टेंशन हो जाएगी किस स्ट्रिंग में, ओ ए की स्ट्रिंग में। तो टी वन टेंशन अगर मैं निकाल लूँ तो किसके इक्वल हो जाएगी, lambda E plus X by में ए, ई एक्सटेंशन पहले ही थी, एक्स डिस्टेंस और कवर कर रहा है पार्टिकल, बाय में क्या हो जाएगी, नेचुरल लेंथ ए। अब मैंने पार्टिकल को क्या किया, छोड़ दिया। जब मैंने उसको छोड़ दिया तो पार्टिकल कहाँ मूव करेगा, इस तरफ मूव करेगा, टेंशन कहाँ जाएगी, पी बी के अलोंग जाएगी। तो वहाँ से टेंशन टी टू लेट कर लेती हूँ, टी टू की वैल्यू क्या हो जाएगी, lambda dash E dash minus X by में ए डैश। एज डिस्टेंस जो होती है वो इन्वर्सली वेरी कर रही करती है किसके, फोर्स के, यानी अगर हमारे पास डिस्टेंस कम है तो फोर्स की इंटेंसिटी ज़्यादा होती है, और अगर डिस्टेंस ज़्यादा है तो फोर्स की इंटेंसिटी क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। तो फोर्स किसके इक्वल हो जाएगा, T two minus T one, क्योंकि टी टू में डिस्टेंस क्या है, कम है। वैल्यू पुट अप की है, म्यू की वैल्यू निकाल दी और वहाँ से हमने क्या किया, टाइम पीरियड की वैल्यू निकाल दी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, question number five. Question number five क्या कह रहा है, a light elastic string of length four metre, कोई हमारे पास हल्की सी रस्सी है इलास्टिक स्ट्रिंग जिसकी लेंथ चार मीटर है, उसको एक फिक्स पॉइंट ए से बाँध दिया गया है, and to the other end is attach a mass, और उसके दूसरे पॉइंट पर, दूसरे एंड पे एक मास, कोई भी भारी सी चीज़ लटका दी है, विच इन इक्विलिब्रियम, जो इक्विलिब्रियम में है, लेकिन extends the string by one metre, उसकी लेकिन जो स्ट्रिंग है उसको वन मीटर तक वो बढ़ा देती है, लेकिन जो बढ़ाने के बावजूद भी वो किसमें है, इक्विलिब्रियम में है, ठीक है। If the stone we drop from A, अगर मैं ए पॉइंट से स्टोन को फेंकती हूँ या फिर ड्रॉप कर देती हूँ, नीचे गिरा देती हूँ, तो मुझे मैक्सिमम एक्सटेंशन चाहिए कि मैक्सिमम रस्सी कितनी लंबी खींच सकती है, मुझे वो चाहिए। देखिए ये पॉइंट मैं क्या कर लेती हूँ, फिक्स कर लेती हूँ ए पॉइंट जहाँ पे रस्सी बांधी गई है, ठीक है। ए बी हमारे पास में क्या हो जाएगी, नेचुरल लेंथ ले लेती हूँ मैं रस्सी की, जो कितनी है, फोर गिवन है मेरे पास। जब मैंने इसके ऊपर मास हम का मतलब मास या पार्टिकल कुछ भी बांधा है तो वो कितना लटक गया, वन मीटर लटक गया, यानी कि ये डिस्टेंस कितना है, वन मीटर है। और यहाँ पे ये क्या है, डिस्टेंस जो हमारे पास में पार्टिकल है वो किस, किस स्टेट में है, इक्विलिब्रियम की स्टेट में है, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं। Let A be the fix point of string. हमारे पास ए क्या है, फिक्स पॉइंट है स्ट्रिंग का, ठीक है। एंड ए बी हमारे पास कितनी है, फोर मीटर गिवन है, और बी सी एक्सटेंशन भी उसने दे दी, कितनी हो जाएगी, four metre. And the particle Be in state of equilibrium at point C. C point पर इक्विलिब्रियम में लेट कर लेते हैं कि जो मास ऑफ द पार्टिकल है वो कितना है, एम है। तो देखिए सी पॉइंट पर जो लगेगा, देखिए एक तो नीचे की तरफ वजन तो उसका नीचे की तरफ जाएगा, लेकिन टेंशन जब वजन नीचे की तरफ जाएगा तो टेंशन कहाँ जाएगी, ऊपर की तरफ जाएगी। तो यहाँ से मैं कह सकती हूँ टेंशन किसके इक्वल हो जाएगी, मास इंटू में एसेलेशन, और एसेलेशन कौन सा है, एसेलेशन ड्यू टू ग्रेविटी, क्योंकि नीचे की तरफ तो अर्थ का ही ग्रेविटेशनल फोर्स लगेगा ना, तो उसमें हमारे पास में एसेलेशन ड्यू टू ग्रेविटी ही काउंट होगी। और जो हमारे पास टेंशन होता है वो किसके इक्वल होता है, मॉडुलस इंटू में एक्सटेंशन कितनी है वन, नेचुरल लेंथ कितनी है four, is equal to M G. यहाँ से मैं कह सकती हूँ एम जी की वैल्यू क्या हो जाएगी, लैम्डा बाई फोर। ये हम आगे यूज़ करेंगे, ठीक है। अब उसने बोला कि स्टोन ड्रॉप कर दिया, देखिए ये पॉइंट ए है, ए से बी तक हमारे पास में फिक्स है चार, बी से सी तक भी हमारा फिक्स है वन, ठीक है। अब उसने क्या किया, सी से जब वो जो हमारे पास जो स्टोन है वो ए से नीचे फेंका है तो वो सी को भी कवर करेगा कहीं ना कहीं। मान लेते हैं वो डी पॉइंट पर कवर कर रहा है कि डी पे जाके वो क्या हो जाएगा, रेस्ट किया जाएगा। Now the stone is dropped from A, A से अगर वो ड्रॉप किया जा, जा रहा है, then it becomes at rest at point D. D point पे वो क्या हो जाएगा, रेस्ट पे आ जाएगा। मान लेते हैं P point, let P be the position of stone at any time T. किसी भी टाइम टी पर क्या हो जाएगी, पी पोजीशन है। और लेट कर लेते हैं सी पी की वैल्यू कितनी है, एक्स है। ये डिस्टेंस मैंने कितना ले लिया, एक्स डिस्टेंस ले लिया, ठीक है। इतना समझ आया। जब ऊपर से वो क्या किया, नीचे फेंका, नीचे की तरफ जा रहा है तो पी पॉइंट हमने कोई भी किसी भी टाइम टी पर उसकी पोजीशन ले ली। देखिए अब नाउ जो स्टोन है वो ड्रॉप किया गया है फ्रॉम ए, ए से ड्रॉप कर दिया गया, ठीक है। And as it moves along OA, its motion is due to gravity as there is no tension in the string A B. देखिए मेरा कहने का मतलब क्या है, जब ए से उसको फेंका गया, ठीक है ना, तो ए से वो बी पॉइंट तक फ्रीली मूव करेगा, क्योंकि टेंशन तो काम करेगी नहीं, रस्सी ढीली रहेगी, रस्सी ढीली रहेगी तो टेंशन नहीं है, टेंशन होगी तो वो फ्रीली मूव करेगा अंडर ग्रेविटी। तो बस यही कह रही हूँ कि टेंशन नहीं होगी स्ट्रिंग की, स्ट्रिंग is slack, कि जो स्ट्रिंग है वो स्लैक होगी इसके अंदर, ठीक है। तो so the velocity with which it reaches B, तो जब वो वेलोसिटी निकालते हैं हम सबसे पहले कि जिस वेलोसिटी के साथ वो क्या कर रहा है, बी पॉइंट पर आ रहा है, और वो बेसिक इक्वेशन ऑफ मोशन से निकलेगी, जो क्या होती है, we square किसके इक्वल होती है, U square plus two F S, यही होती है ना। V final velocity, U initial velocity plus में टू एफ एसेलरेशन, एस क्या है, डिस्टेंस कवर्ड। तो यहाँ पे हमारे पास में V square is equal to initial velocity क्या है, जीरो, प्लस में टू एसेलरेशन क्या है, जी, एसेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी नीचे की तरफ जा रहा है, और इनटू में एस कितना डिस्टेंस कवर किया है, A B distance, A B की वैल्यू क्या है, फोर। तो यहाँ से v की वैल्यू क्या हो जाएगी, एट जी का स्क्वायर रूट। ये वो वेलोसिटी है जिसके साथ वो कहाँ पहुँच गया, बी पॉइंट पर पहुँच गया। इतना समझ आ गया होगा आप लोगों को, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, अब बी पर पहुँचने के बाद at the point B the string becomes tensed, या मैं कहूँ कि उसके अंदर टेंशन आ जाएगी, ठीक है, टेंशन आ जाएगी ना। तो अब जो हमारे पास में सेम कि जो हम स्टोन है, जैसे मैंने आपको पहले बताया है, let the stone be at rest at point D and P be the position of stone at T. T time पर उसकी पोजीशन हो जाएगी। यानी कि किसकी बात कर रहे हैं हम, वो डी पर तो रेस्ट में जाएगा, पी पॉइंट पे पोजीशन ऊपर से नीचे गिरा, पी पॉइंट पर हमने कोई भी पोजीशन ली है। अब जो हमारे पास किसके, यहाँ पे जो हमारे पास पी पॉइंट होगा, जहाँ पे हमने क्या किया, पोजीशन ली है किसी भी टाइम टी पर, एट पॉइंट पी सिर्फ दो चीज़ ही काम करेंगी। पहली चीज़ कौन सी काम करेगी, वेट ऑफ स्टोन, स्टोन का वेट जो एक्ट करेगा किस पे, डाउनवर्ड। एंड सेकंड कौन सी होगी, टेंशन हो जाएगी, tension in the string acting upward.
देखिए जब स्टोन नीचे की तरफ जाएगा तो टेंशन कहाँ जाएगी, ऊपर की तरफ जाएगी ना, ठीक है। तो बस यही कहा है उन्होंने कि स्टोन का जो वेट है वो नीचे की तरफ एक्ट करेगा, टेंशन कहाँ जाएगी, ऊपर की तरफ एक्ट करेगी। टेंशन निकालते हैं अब हम। देखिए वेट जो हमारे पास में होगा वो तो क्या जाएगा, M into G, mass into में एक्सेलरेशन। और जो हमारे पास में टेंशन होगी पी पॉइंट पर, देखिए क्या इतनी है, बी से ए से बी तो नेचुरल लेंथ है, एक्सटेंशन की बात कर रही हूँ मैं, एक्सटेंशन कितनी होगी, बी से सी एक और सी से पी एक्स। तो एक्सटेंशन क्या हो जाएगी मेरे पास में, lambda modulus of elasticity one plus x total natural length four, ये क्या हो जाएगी tension. Now equation of motion अगर मैं लेके चलूँ तो देखिए उसको जाना तो नीचे की तरफ ही है, स्टोन को गिरना तो नीचे ही है, तो वहाँ से मेरे पास फोर्स क्या लगेगा, एम जी माइनस में टेंशन टी, क्योंकि जो नीचे ग्रेविटेशनल फोर्स है वो ज़्यादा लगेगा क्योंकि स्टोन अपने वेट के कारण नीचे की तरफ ज़्यादा जल्दी आएगा। तो यहाँ से एम जी माइनस टी की वैल्यू पुट कर दो, lambda by four one plus x ये आ जाएगी। लैम्डा बाई फोर की वैल्यू क्या है, एम जी है, पुट कर देते हैं, M G minus M G one plus x खोल दीजिए, M G minus M G minus M G x, तो यहाँ से क्या बनेगा, माइनस एम जी एक्स, ये बन गया हमारा। देखिए अब नेक्स्ट यहाँ से ये क्या वैल्यू आई है सोल्व होके कि M D square x by D T square किसके इक्वल बन गया, एम जी एक्स। तो डी स्क्वेयर एक्स बाई में डी टी स्क्वेयर किसके इक्वल हो जाएगा, माइनस जी एक्स। इसका मतलब जो मोशन है वो क्या है, सिंपल हार्मोनिक मोशन में हो गया हमारे पास। और ये जो सिंपल हार्मोनिक मोशन हमारा हुआ है देखिए वो किसके अलोंग होगा, सी पॉइंट क्या हो जाएगा उसका, मीन पोजीशन वो, और बी और डी क्या हो जाएँगी उसकी एक्सट्रीम पोजीशन। तो सिंपल हार्मोनिक मोशन हो जाएगा किसके अंदर, along in B D, B D के अंदर सिंपल हार्मोनिक मोशन। और यहाँ से मैं कह सकती हूँ, कंपेयर करूँ अगर मैं, कि जो हमारे पास में क्या होती है सिंपल हार्मोनिक मोशन की equation D square x by D T square minus mu x, तो यहाँ से म्यू की वैल्यू क्या हो जाएगी मेरे पास में, जी हो जाएगी, ठीक है। लेकिन मुझे तो क्या निकालनी है, मैक्सिमम एक्सटेंशन निकालनी है, भाई कितनी लंबी हो सकती है। देखिए ए बी ये चार है, बी सी एक है, मुझे किसकी वैल्यू चाहिए, सी डी की वैल्यू चाहिए, और सी मीन पोजीशन है, और मेरे पास में वेलोसिटी क्या है, वेलोसिटी गिवन है, वेलोसिटी कौन सी निकाल ली थी अब हमने, बी पॉइंट से रूट एट जी, इसका यूज़ करेंगे हम। अब अगर सिंपल हमारे पास में ये आ गया सिंपल हार्मोनिक मोशन, तो मैं कह सकती हूँ velocity of the stone at any instant sorry at any instant, यानी किसी भी पॉइंट पर क्या क्या होती है velocity, V square is equal to mu A square minus X square. Amplitude की बात कर रही हूँ मैं यहाँ पे। देखिए एक्स तो मेरे पास यहाँ पे गिवन है ही, लेकिन मुझे किसकी वैल्यू चाहिए, सी डी की वैल्यू चाहिए। वेलोसिटी क्या है, वेलोसिटी मेरे पास क्या आई थी, एट जी, म्यू की वैल्यू क्या है, G, A square minus X, X कितना है यहाँ पे हमारे पास में, देखिए जो एक्स हमारे पास आया है कवर अप होके वो हमारे पास क्या है, सी बी, सी बी यानी कि वन, क्योंकि मीन पोजीशन है वो कर रहे हैं ना, तो सी बी हमारे पास में क्या हो जाएगा यहाँ पे वन हो जाएगा। तो वन तो सॉल्व करते हैं, eight plus one is equal to A square, A की वैल्यू क्या हो जाएगी थ्री, तो मैक्सिमम एक्सटेंशन वो क्या हो जाएगी A B plus B C plus C D, और ये किसके इक्वल है, ए बी है फोर, बी सी है वन, ये क्या आई है थ्री, तो यानी क्या हो जाएगी टोटल एट मीटर तक वो एक्सपेंड हो जाएगी। दोबारा देख लीजिए, वो आसान है लेकिन कंफ्यूजिव क्वेश्चन है इसके, ये इशू है इसके अंदर कि इतने आसान है <laughs> कि बच्चा कंफ्यूज हो जाता है इसमें दो दो केसेस लेके, है बहुत ईजी। देखिए दोबारा से बता देती हूँ मैं आपको। ए पॉइंट फिक्स कर दिया है, ए बी हमारे पास में स्ट्रिंग है, बी सी एक्सटेंशन हो जाएगी जब उसके ऊपर कोई भी पार्टिकल बांधा जाएगा, ठीक है, और वो पॉइंट ऑफ हम क्या है, इक्विलिब्रियम है। तो जब सी पॉइंट पर एम मास का पार्टिकल बाँध दिया तो वेट नीचे की तरफ एक्ट करेगा, टेंशन ऊपर की तरफ, तो वो दोनों मैंने क्या कर ली, इक्वल ले ली, एम जी की वैल्यू आ गई। अब मैंने ए पॉइंट से क्या किया है, कोई भी स्टोन ड्रॉप कर दिया। जब मैंने स्टोन फेंका है ए से बी पॉइंट की तरफ, टें-, जो हमारे पास स्ट्रिंग है उसके अंदर कोई टेंशन नहीं होगी क्योंकि ढीली हो जाएगी स्ट्रिंग, तो वहाँ पे फ्रीली मूव करेगा। तो मैंने वहाँ से V square is equal to U square plus two F S के अलोंग we की वैल्यू निकाल दी रूट एट जी, यानी इस वेलोसिटी के साथ वो बी से सी की तरफ आएगा। अब देखिए बी पॉइंट पर स्ट्रिंग क्या हो जाएगी, टाइट हो जाएगी, टॉट बोल दो या टेंस्ड बोल दो। बी पॉइंट पर रस्सी क्या हो जाएगी, टेंशन में हो जाएगी। अब वो जब वो टेंशन में होगी तो किसी ना किसी पॉइंट पे तो रेस्ट पे होगी, वो किस पॉइंट पे होगी, डी पॉइंट पे। पी पॉइंट ले लेते हैं किसी भी टाइम टी पर और सी पी लेट कर लिया एक्स। अब ये जो पॉइंट पी है इसके ऊपर कौन कौन से फोर्स एक्ट करेंगे, एक तो नीचे की तरफ मास इंटू एक्सेलरेशन, एक ऊपर की तरफ टेंशन, और टेंशन क्या हो जाएगी, लैम्डा एक्सटेंशन। देखिए कितनी एक्सटेंशन है, वन पहले ही है, एक्स और ले ली तो वन प्लस एक्स बाई में four, M G minus T put कर दिया है, वहाँ से हमारे पास में क्या आ जाएगी, म्यू की वैल्यू आ गई जी के इक्वल। अब वेलोसिटी कैसे निकालते थे किसी भी इंस्टेंट पे, आपको ध्यान होगा थर्ड के फर्स्ट पार्ट में किया था हमने कि V square is equal to mu A square minus X square. इस एम्पलीट्यूड की सी डी की मुझे वैल्यू निकालनी है, एक्स मुझे क्या दे दिया, वन दे दिया, तो वहाँ से eight G is equal to mu की value G A square minus one, A की वैल्यू क्या हो जाएगी, थ्री हो जाएगी। मैक्सिमम एक्सटेंशन यानी कि फुल हमारे पास जो लेंथ होगी कौन सी है, ए बी, बी सी और सी डी, तीनों का ऐड करेंगे क्या आ जाएगी, एट मीटर।
नेक्स्ट है सिक्स्थ क्वेश्चन। देखिए सिक्स्थ क्वेश्चन में क्या बोला है इन्होंने, two elastic light elastic strings are fasten to a particle of mass M. कि हमारे पास में दो इलास्टिक स्ट्रिंग है, एम मास के पार्टिकल के साथ बांधी गई हैं, their others end are fix to, ends to the fix point so that strings are taut. और जो दोनों हैं, देखो बीच में से हमारे पास में एक पार्टिकल के बाँध के दो रस्सी दोनों को खींच के बांधा हुआ है दो पॉइंट्स पर। मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी दोनों का लैम्डा है, दोनों के अंदर टेंशन क्या है, capital T. Length A B given दे दी। देखिए ध्यान से, ये जो लेंथ है ना वो टॉट स्ट्रिंग की है, यानी खींची हुई रस्सी की है, नेचुरल लेंथ हमें नहीं पता क्या है। तो पीरियड ऑफ ऑसिलेशन हमने क्या निकालना है, ये निकालना है। देखिए सिक्स्थ में क्या बोला है उन्होंने कि दो हमारे पास में ये ओ पॉइंट ले लेते हैं जहाँ पे हम एम मास का पार्टिकल पुट किया है, ये ए है, ये बी है, ये दो स्ट्रिंग्स बांध दी जो खींची हुई हैं पहले ही, इसकी लेंथ ए है, उसकी लेंथ क्या है, बी है, और लैम्डा क्या है दोनों के अंदर हमारे पास में मॉडुलस है, और टेंशन भी दोनों की सेम है कि इनिशियली दोनों की टेंशन क्या जा रही है, सेम जा रही है। तो यहाँ से here A B are two line between two fix points, दो फिक्स पॉइंट के बीच की लाइन है, ठीक है। एंड ओ ए कितनी है, ए है, एंड ओ बी कितनी है, बी है। नेचुरल लेंथ ही पता, खिंची हुई लेंथ पता है हमें बस। तो हम क्या करते हैं, लेट कर लेते हैं इनकी natural length. Let L N L dash are natural length of string O A and O B, natural length ही हो जाएगी। अब टेंशन दोनों की सेम दे दी, ओ पॉइंट पे इक्विलिब्रियम का पॉइंट है, टेंशन जितनी इधर है उतनी इधर है, और किसका नाम दे दिया, कैपिटल टी का। तो टेंशन टी किसके इक्वल हो जाएगी, देखो मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी दोनों की सेम है, एक की क्या है एल डैश है, दूसरे की क्या है एल, सॉरी एक की एल है, दूसरे की क्या है एल डैश है। और जो हमारे पास अब बात आ रही है किसके ऊपर, एक्सटेंशन के ऊपर, कि एक्सटेंशन कितनी है। देखिए एक्सटेंशन क्या होगी, ए खींची हुई है, एल नेचुरल लेंथ है, तो क्या हो जाएगी यहाँ से ए माइनस एल हो जाएगी हमारे पास में, ए माइनस एल, और ये क्या हो जाएगी हमारे पास में, बी थी ना, सॉरी यहाँ पे बी माइनस एल डैश हो जाएगी। जब इसको मैं खोल लूँगी, देखिए क्या है, मैं दोबारा से अच्छे से लिख देती हूँ, A minus L by L lambda B minus L dash by में एल डैश। खोल लेते हैं इसको तो क्या बनेगा, lambda A by L minus में lambda is equal to lambda B by L dash minus में लैम्डा। दोनों लैम्डा को टी पे ले जाते हो तो टी प्लस लैम्डा की वैल्यू क्या आएगी, lambda A by L is equal to lambda B by L dash, यानी कि ये क्वांटिटी आ गई हमारे पास इक्विलिब्रियम के अंदर।
अब मैंने क्या किया है, जो पार्टिकल है उसको मैं खींच रही हूँ बी पॉइंट पे और पी ले लेते हैं कोई भी position at any time T. Let P be the position of the particle along O B, O B at any time T, किसी भी टाइम टी पर उसका क्या ले ली मैंने, पोजीशन ले ली। लेट कर लिया ओ पी की वैल्यू कितनी है, एक्स है। ओ पी की वैल्यू मैंने क्या कर ली, एक्स। जब पार्टिकल को इस तरफ खींचा है तो टेंशन कहाँ जाएगी, इस तरफ जाएगी, ठीक है। तो मैं लेट कर लेती हूँ, let T one be the tension in the string O A along P A. देखो स्ट्रिंग के अंदर टेंशन हो जाएगी और <clears throat> कितनी टेंशन होगी हमने वो फाइंड आउट करनी है। टी वन ले लिया और ओ ए स्ट्रिंग के अंदर जाएगी, पी ए के अलोंग जाएगी। तो टेंशन टी वन किसके इक्वल हो जाएगी, लैम्डा एक्सटेंशन बाय में नेचुरल लेंथ क्या है, एल है। एक्सटेंशन देखिए क्या है यहाँ पे, अगर मैं एक्सटेंशन की बात करूँ, देखिए ए हमारे पास पहले ही है, एक्स और बढ़ गई तो क्या हो जाएगी, ए प्लस एक्स माइनस में नेचुरल लेंथ एल, ये एक्सटेंशन हो जाएगी, यानी lambda A plus X minus L by में एल। अब उसके बाद मैंने पार्टिकल को क्या किया, खींच के छोड़ दिया। जब मैंने पार्टिकल को छोड़ा है तो पार्टिकल इस तरफ मूव करेगा और टेंशन क्या चली जाएगी हमारे पास में इस तरफ, जिसका नाम क्या दे दूंगी मैं, T two. Now as particle moves along O A the tension T two is in the string O B along P B. तो टी टू किसके इक्वल होगा, देखिए लैम्डा एक्सटेंशन बाय में एल डैश नेचुरल लेंथ हो जाएगी। एक्सटेंशन कितनी है, देखिए ए पूरी की पूरी क्या है, बी है, पूरी की पूरी हमें क्या दी है, बी है। बी में से एक्स इस स्ट्रिंग, इस स्ट्रिंग के अंदर कवर अप होगी तो क्या हो जाएगी, बी माइनस एक्स। ये तो एक्सटेंडेड लेंथ माइनस में नेचुरल लेंथ निकालेंगे तो हमारे पास में क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा। ये क्या हो जाएगी, टेंशन टी टू हो जाएगी। फिर वही कंसेप्ट यूज़ करते हैं इक्वेशन ऑफ मोशन वाला कि जो हमारे पास में जिन डिस्टेंस जितना कम होगा उतना ही हमारे पास क्या हो जाएगा, फोर्स की इंटेंसिटी ज़्यादा हो जाएगी। तो इक्वेशन ऑफ मोशन यानी M D square X by D T square किसके इक्वल हो जाएगा, देखिए जो टेंशन हमारे पास में आई थी वो किस टी टू हो जाएगी ज़्यादा बड़ी, टी वन क्या हो जाएगी छोटी। तो ये टेंशन किसके इक्वल हो जाएगी, T two minus T one. T two की वैल्यू क्या है हमारे पास में, M d square x by d t square is equal to T two. T two की वैल्यू क्या है, lambda B minus x minus L dash by में एल डैश। और वहाँ से हमारे पास में क्या हो जाएगी, माइनस में टी वन की वैल्यू। टी वन की वैल्यू क्या थी, lambda A plus x minus L by में एल। ये आ जाएगी सॉल्व होके, ठीक है। सॉल्व करते हैं इसको, देखिए क्या हो जाएगी, lambda B by L dash minus lambda x by L dash minus में क्या बनेगी, लैम्डा। और जब इसको खोलेंगे तो minus lambda A, lambda A by L minus lambda x by में एल और प्लस में क्या हो जाएगी, लैम्डा। लैम्डा से लैम्डा कैंसिल। एक और चीज़ भी थी, क्या थी कि लैम्डा ए बाई एल किसके इक्वल है, lambda B by L dash. तो वहाँ से हमारे पास में लैम्डा से lambda cancel and B by L dash से A by L dash cancel, minus sign common निकाल देंगे, lambda by L dash plus में लैम्डा बाई एल इंटू में एक्स, ये हो जाएगी हमारे पास, ठीक है ना, लैम्डा बाई एल और लैम्डा बाई में एल डैश और साथ में क्या हो जाएगी, एक्स हो जाएगी। ये आ गया हमारे पास। देखिए यहाँ पे जो अगर मैं वैल्यू निकालूँ इसकी, देखिए लैम्डा बाई एल की वैल्यू निकालती हूँ तो ए अपॉन में चला जाएगा और लैम्डा बाई एल डैश की निकालूंगी तो बी अपॉन में चला जाएगा। ये मैं क्यों कर रही हूँ, क्योंकि ना तो मेरे पास एल की वैल्यू है ना मेरे पास एल डैश की वैल्यू है। ये एल और एल डैश तो मैंने लेट की है, ठीक है ना। तो क्वेश्चंस के अंदर इनका कोई एग्जिस्टेंस नहीं है, हम इसको उसमें नहीं छोड़ेंगे। टेंशन और लैम्डा गिवन है तो वहाँ से क्या हो जाएगी हमारे पास, टी प्लस लैम्डा बाय में ए और प्लस में क्या हो जाएगी, टी प्लस लैम्डा बाय में बी और साथ में क्या हो जाएगी एक्स, माइनस में टी प्लस लैम्डा बाहर कॉमन निकाल दो, one by A one by B x, solve कर लो, T plus lambda A plus B by में ए बी इंटू में एक्स, और यहाँ से d square x by d t square किसके इक्वल हो जाएगा, माइनस में टी प्लस लैम्डा बाय में एम चला जाएगा और A plus B by A B into x. अब equation of simple harmonic motion क्या होती है कि जो एक्सेलरेशन होता है वो किसके इक्वल होता है, माइनस म्यू एक्स के। क्लियरली म्यू किसके इक्वल हो जाएगा, T plus lambda A plus B by में एम ए बी। और मुझे निकालना है टाइम पीरियड। टाइम पीरियड क्या होता है, two pi by root mu, यानी कि two pi square root mu की वैल्यू पुट करेंगे तो एम ए बी ऊपर टी प्लस लैम्डा और साथ में ए प्लस बी। यही हमने प्रूव करना था। देखिए थोड़ा सा इसको दोबारा देख लीजिए। <clears throat> Sixth क्वेश्चन में क्या है कि ए ओ पॉइंट पर, किसी पॉइंट पर हमारे पास में पार्टिकल बांध दिया है एम मास का और दो रस्सियों के साथ बांधा है ओ ए एंड ओ बी और खींच के बंधी हुई है रस्सी। कहा हुआ है उसने पहले कि स्ट्रिंग्स are taut यानी कि टाइट हैं वो, तो ए और बी खींच के बंधी हुई हैं, इनकी नेट लेंथ क्या गिवन है, ए और बी हमें गिवन है।
ए और बी फिक्स पॉइंट ले लिए, रस्सी ओ ए हमने ए लेट कर ली, ओ बी हमने बी लेट कर ली। अब टेंशन दोनों में क्या जाएगी, पॉइंट ऑफ इक्विलिब्रियम है तो टेंशन सेम, तो यानी कि लैम्डा, देखिए ए तो एक्सटेंडेड लेंथ है, एल अगर मैं इनके एल और L dash natural length let कर लूँ तो ए माइनस एल और A B minus L dash चला जाएगा। वहाँ से मैंने क्या की, कैलकुलेशन करके टी प्लस लैम्डा की वैल्यू निकाल दी। अब मैंने क्या किया, पार्टिकल को पी पकड़ के बी पॉइंट की तरफ खींचा है। जब मैं पार्टिकल को इस तरफ खींचूंगी टेंशन कहाँ जाएगी, इस तरफ जाएगी, तो टी वन टेंशन की वैल्यू कैलकुलेट कर ली हमने। और जब मैंने पार्टिकल को छोड़ दिया तो पार्टिकल इस तरफ मूव करेगा, टेंशन टी टू इस तरफ जाएगी, तो टी टू की वैल्यू कैलकुलेट कर ली। इक्वेशन ऑफ मोशन में हमने क्या करना है, इफेक्टिव फोर्स लेके चलना है। इफेक्टिव फोर्स क्या हो जाएगा, T two minus T one, क्योंकि टी टू के रिस्पेक्ट में डिस्टेंस कम है। वहाँ से वैल्यू पुटअप करके म्यू की वैल्यू निकाल के हमने टाइम पीरियड में पुट कर दी। ये थे आपके तीन क्वेश्चंस। आई होप वीडियो आपको अच्छी लगी हो। मैं तीन तीन के इसलिए ही बना रही हूँ, थोड़े से कंफ्यूजिव हैं, आप लोगों को समझने में थोड़ा सा टाइम लगेगा। देखिए जो मुश्किल चीज़ होती है वो हम कर लेते हैं, लेकिन जो इजी चीज़ होती है उनमें हम बहुत सारे पॉइंट्स को भूल जाते हैं या दिमाग से निकल जाते हैं, स्किप हो जाते हैं। तो इसलिए मैं तीन दिन की वीडियो बना रही हूँ ताकि आप उन पॉइंट्स को अपने दिमाग में अच्छे से बिठा सको, क्लैरिफाई कर सको। आई होप आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you so much.